गुड मॉर्निंग सभी को मेरी तरफ से सुबह की नमस्कार। आप कह सकते हैं गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, जैसा आपको अच्छा लगे शुभ प्रभात बोल सकते हैं। तो ये जो लेक्चर है ये करंट का लेक्चर है और इसमें हम हिमाचल प्रदेश का जो करंट है आज पहला लेक्चर हो गया है। अगर किसी ने नहीं देखा हो तो उसको भी ज़रूर देखिएगा और ये सेकेंड पार्ट इसका आ रहा है, आप इसको भी देखिएगा। इसके अलावा जो नेशनल इंटरनेशनल करंट का जो सेशन चला हुआ है वो अभी चला हुआ है और ये दोनों क्लासेस जो है पेड क्लासेस है, दोनों मीन्स जो मिक्स किया है और करंट का एक पूरा का पूरा टॉपिक बनता है। इसके अलावा शाम को पूरे जीएस की एक क्लास होती है जिसमें हम एग्ज़ाम ओरिएंटेड टॉपिक वाइज पढ़ते हैं। आठ बजे होती है और ये करंट की जो क्लास होती है छः बजे होती है सुबह। तो इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं, अगर कोई बच्चा इंटरेस्टेड है तो वो पेड क्लास जो है ज्वाइन कर सकता है। काफ़ी कम फीस रखी हुई है। आप विजिट कीजिए Bihari quest GS research centre पर और यूट्यूब पर एक चैनल है, वहाँ से वहाँ से आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। मेरा वहाँ से नंबर भी मिल जाएगा, कैसे आपको एनरोल होना है वो भी वहाँ पर बता कर रखा हुआ है। तो चलते हैं आगे जो ये सेशन है आज का उसकी तरफ। यहाँ पर जो आपको देखने को मिलेगा तो देखने को ये मिलेगा कि जो पर्यावरण प्रदूषण है वर्तमान समय की एक ज्वलंत समस्या है। टॉपिक का नाम ही यही है। अब यहाँ से दो तीन क्वेश्चन निकल रहे हैं, अगर हम बातचीत करेंगे तो दो तीन क्वेश्चन इस तरह है, ध्यान से देखना कि पर्यावरण प्रदूषण की समस्या क्या है। तो एक अगर मैं इस इसको पॉइंट बना दूं वायु तथा जल प्रदूषण, तो एक कारण बन गया कि वायु प्रदूषण और जो जल प्रदूषण है वो क्या है, पर्यावरण की समस्या है। उसके बाद अगर दूसरी बात मैं लिखूं तो दूसरी बात घरेलू स्तर, घरेलू स्तर जो यहाँ से अगर मैं इसको अंडरलाइन कर दूं और कहाँ तक, अवशिष्ट पदार्थ, तो घरेलू जो स्तर पर जो डोमेस्टिक अगर हम लेवल की बातचीत करें तो वहाँ से जो प्रोड्यूसिंग रिमेनिंग मैटर है वो भी कहीं ना कहीं पर्यावरण के लिए एक समस्या का कारण बना हुआ है। जैसे रसोई जनित अवशिष्ट पदार्थ जो रसोई से निकलते हैं जिसकी हम बातचीत करेंगे, छिल छिलके की बातचीत करें और साथ में छिलके के साथ साथ ही अगर हम जो अदर रिमेनिंग होते हैं, आपको अच्छे से पता है कि घरेलू जो रिमेनिंग होते हैं कौन-कौन से होते हैं। तो इसके अलावा जो ये रिमेनिंग होती है हम उसे कहाँ फेंक देते हैं, उसे हम जल में फेंक देते हैं। तो ये जल का जल एवं कूड़ा करकट क्या हो जाता है, ये भी पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है। अब दूसरी बात क्या है कि पदार्थों को समन्वित पूरे पुनर्चक्रण द्वारा पोषण वाटिका में उपयोग किया जा सकता है। यहाँ पर दो चीज़ें आपको याद रखनी है अच्छे से। अगर आप अभी एसआई पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर एसए आता है। इसके अलावा आप नायब जो तहसीलदार है उसका उसके मेन की तैयारी कर रहे हैं, वहाँ पर एसए आएगा। अगर आप आने वाले आगे जितने भी ईयर है जहाँ पर आप एचपीएस देना वाले हैं, एचएस का पेपर देने वाले हैं, तो वहाँ पर एसए के पेपर रहते हैं और अच्छे खासे एसए में मतलब नंबर लेकर जो बच्चे हैं सेलेक्ट होते हैं। तो यहाँ से आपको कुछ एक चीज़ें सीखनी है और सीखने की कोशिश करवाऊँगा मैं कि यहाँ से जो एक मुद्दा उठा हुआ है, मुद्दा ये है कि पर, जो पर्यावरण है, पर्यावरण की समस्या, पर्यावरण की समस्या या पर्यावरण प्रदूषण। तो यहाँ पर आपको दो तीन टाइप मिल रहे हैं। पर्यावरण प्रदूषण जो होता है कितने टाइप का होता है, तो यहाँ पर आपको जल प्रदूषण की बातचीत हुई है, वायु प्रदूषण की बातचीत हुई है। इसके अलावा यहाँ पर एक दो कारण भी बताया है कि किस तरह ये प्रदूषण होता है। तो यहाँ पर आप अगर ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर बोला हुआ जो घरेलू स्तर पर जो आपको क्या देखने को मिलेगा, घरेलू स्तर पर अगर हम बातचीत करें तो वहाँ पर अवशिष्ट जो होता है, जो आप घर में यूज़ करते हैं और उसे अगर गलत जगह पर फेंक देते हैं तो उससे क्या होता है, उससे वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण दोनों होने को देखने को मिलते हैं। तो फिर यहाँ पर एक हल भी बताया है कि आप इससे कैसा छुटकारा पा, पा, पा सकते हैं। तो पुनःचक्रण की बातचीत की है। पुनःचक्रण का मतलब है रिसाइकल करके आप क्या कर सकते हैं, इस समस्या से निजात पा सकते हैं। तो पहले आपको ये अच्छे से समझना है, क्योंकि अगर कहीं पर्यावरण प्रदूषण के ऊपर या एनवायरनमेंट के ऊपर कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आप इसको क्या कर सकते हैं, वहाँ पर फिट कर सकते हैं। आगे अब चलते हैं कि पुनःचक्रण कैसे करें। तो पुनःचक्रण ये काफ़ी सिंपल सा रास्ता है। आप अगर गांव से बिलोंग करते हैं तो गांव में ऐसा होता है, और अगर नहीं भी बिलोंग करते हैं तो हम सीखने वाले हैं। ध्यान से देखिए, आपको यहाँ से इस मतलब आर्टिकल को ध्यान से देखना है कि जो हमारा देश है, हमारा देश जो है, हमारा देश भारत खाद्य असुरक्षा और अल्पपोषण से दो तरफों से घिरा हुआ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। क्यों इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन कर रहा हूँ मैं। हमारा देश अभी क्या है कि हमारे देश के अंदर खाने के लिए जो कैलोरी हो, होती है वो पूरी नहीं मिल रही है। जैसे कि कैलोरी सेवन का घरेलू स्तर का डेटा बताता है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि भारत में आबादी ज़्यादा है और पर व्यक्ति जो कैलोरी मिलती है वो काफ़ी कम मिलती है। ये एन एस एस ओ दो हज़ार सतारह का जो डाटा है उसकी रिपोर्ट के अनुसार ये बातचीत कही है। तो एक बात आपको या, क्या याद रखनी है कि खाद्य असुरक्षा है हमारे देश के अंदर, अल्प पोषण है, मीन जो बैलेंस डाइट चाहिए वो नहीं मिल पा रही है। तो इसके पीछे क्या कारण है, इसको इसको इंटरकनेक्ट किया है और कैसे इंटरकनेक्ट किया हुआ है वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जनसंख्या ज़्यादा है, जनसंख्या ज़्यादा होने के साथ साथ ही भारत का एक विकासशील देश है और पोषण एक सबसे बड़ी समस्या है, पोषण सबसे बड़ी समस्या है। अब पोषण सबसे बड़ी समस्या है तो इस आर्टिकल को इन्होंने इंटरलिंक कैसे किया है कि अगर इसको आप निपटाना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, अच्छा पोषण चाहिए। और अच्छा पोषण जो आ सकता है, अच्छा पोषण कैसे आ सकता है, मेरी बात फिर ध्यान से सुनना। अच्छा पोषण अगर आप जो गार्डन होता है वहाँ पर क्या करें, अच्छे तरीके से जो हमारी फ्रूट्स होती है या वेजिटेबल होते हैं उसको उगाते हैं या क्रॉप्स उगाते हैं, और क्रॉप्स उगाने के बाद जो ये हमने अपशिष्ट की बातचीत की पीछे, जो हमारे घरेलू अपशिष्ट होते हैं उनको हम एज खाद यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं, खाद की तरह यूज़ करते हैं।
और इसको एक गड्ढे में डाल देते हैं। गड्ढे में डालने के बाद क्या होगा कि इसकी मैन्योर बन जाएगी और एक कैसी मैन्योर बने, बनेगी, जैविक मैन्योर या जिसको नेचुरल मैन्योर कहते हैं। और इससे क्या होगा कि प्रोडक्शन भी बढ़ेगी और प्रदूषण से निपटारा भी हो जाएगा। तो ये चीज़ कौन लिख रहा है? राइटर लिख रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ। तो राइटर जी ये लिख रहे हैं कि ऐसा हो सकता है। तो अगर अब आपके सामने एक क्वेश्चन आ जाए कि आप प्रदूषण को नियंत्रण करने के लिए क्या सुझाव दोगे, तो आप बोल सकते हैं कि जो रिमेनिंग है उसको क्या कहाँ कर सकते हैं, कहाँ यूज़ कर सकते हैं। हम खेतों में कर सकते हैं। और मैन्योर को बनाने के लिए कौन-कौन से स्टेप आप उठा सकते हैं। तो मैन्योर को अगर बनाना है तो जो घरेलू अपशिष्ट है उससे खाद बनाई जा सकती है। और इससे क्या होगा, जो हमारे देश की खाद्य असुरक्षा है, जो अल्प पोषण है, उस समस्या से भी हम निजात पा, पा लेंगे और हम प्रदूषण से भी निजात पा लेंगे, चाहे वो जल प्रदूषण होगा चाहे वो वायु प्रदूषण होगा। तो ये चीज़ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और शाक वाटिका का मतलब आपको अच्छे से पता चल गया कि आप सब्जियाँ वहाँ पर उगाओ, उगा सकते हैं। अब आगे देखिए, यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिया है कि जो पोषण होते हैं, पोषण कहाँ कहाँ से मिलता है, तो पोषण आपको जो मिलेगा, जो पोषण वाटिका होगी वहाँ से मिलेगा। तो पोषण वाटिका में आप क्या कर सकते हैं, जो पोषक तत्व होते हैं, पोषक तत्व आपको अच्छे से पता होगा। पोषक तत्व में कार्बोहाइड्रेट आएगा, विटामिन आएगा, मिनरल आएगा, फैट आएगा, ये सारी की सारी चीज़ें आपको कहाँ से मिलती है, पोषण वाटिका से मिलती है। मीन्स जो ये पोषण वाटिका दिखाई हो वहाँ की बातचीत करें तो वहाँ से अलग-अलग जो फूड होता है उसे अलग-अलग हमें फूड के कंपोनेंट मिलते हैं। तो फ-, फसल की बातचीत की है, सब्जी की बातचीत की है। इसके अलावा अगर हम बातचीत करें तो ये जब हम ऐसा करेंगे तो ये पर्यावरण के अनुकूलन परिस्थितियाँ होगी और पर्यावरण को भी क्या करेगी, हार्म नहीं करेगी। तो ये चीज़ें जो है आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पर दूसरी बात ये कही हुई है, दूसरी बात अगर हम ध्यान से देखें तो पोषण जो है, पोषण क्या होता है, तो हमने आपको बता दिया पोषण क्या होता है। पोषण जो हमारे शरीर के लिए महत्वपूर्ण भोजन के कंपोनेंट होते हैं वो चाहिए होते हैं। इसमें हम कार्बोहाइड्रेट को भी ले सकते हैं, फैट को भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ ही जो हमारे सूक्ष्म भोजन जिसको हम माइक्रो न्यूट्रन न्यूट्रिएंट बोलते हैं, विटामिन होते हैं और खनिज और लवण भी कह सकते हैं, तो सारे के सारे क्या होते हैं, हमारे भोजन का आधार होते हैं। और अगर इस आधार को हम बढ़ाना चाहते हैं, प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहते हैं, जो देश के अंदर खाद्य असुरक्षा है उसको अगर खाद्य सुरक्षा में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो जो ये प्रदूषण की समस्या का कारण है घरेलू अपशिष्ट, उसको हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं, उसे हम खाद, जो जैविक खाद होती है उसको बनाने में यूज़ कर सकते हैं। और इससे एक साइड तो हम क्या कर सकते हैं, भारत को खाद्य सुरक्ष सुरक्षित बना सकते हैं और दूसरी साइड प्रदूषण से निपटारा भी दिलवा सकते हैं। तो आगे बातचीत की है, पालक और नींबू से क्या मिलता है, खाद्य जो वाटिका है उसका पोर्शन मतलब क्या बोलते हैं, भाग है, उसमें ये ग्रो किया जाता है। हमने यहाँ से क्या सीखना है, देखिए हमने यहाँ से पालक और नींबू जो है उसे क्या मिलता है वो सीखना। मेरी बात ध्यान से सुनना, मैं अगर आपसे बातचीत करूँ तो थोड़ा सा शायद आपको लंबा लगे, पर जो मैं बात करने वाला हूँ वो कहीं ना कहीं कंसेप्चुअल है। आपका कोई जो टॉपिक है लिखने वाला या आप मेन देने जा रहे हैं वो तो उसके लिए तो आप, आप प्रिपेयर हो जाओगे, पर इसके अलावा जो मेन मेन चीज़ें हैं जो आपकी प्री के लिए मतलब काफ़ी हेल्पफुल होती है या वन डे जो एग्ज़ाम होता है उसके लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है, तो वो भी यहाँ से हम कवर अप करने वाले हैं। तो ध्यान से देखिए, अगर हम बातचीत करेंगे तो ध्यान से आपको देखना है पालक से क्या क्या मिलता है। मेरी बात ध्यान से सुनना, पालक जो है एक क्या है, सब्जी है, क्या है, एक सब्जी है और इसमें आयरन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। आयरन जो होता है पालक में सबसे ज़्यादा होता है, आयरन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है और आयरन की कमी हो जाए तो एनीमिया होता है। एनीमिया का मतलब है कि आपकी जो रक्त है, जो रक्त होता है उसमें हीमोग्लोबिन की कमी हो गई है। हीमोग्लोबिन क्या करता है, ये ऑक्सीजन और कुछ एक जो इम्पॉर्टेंट वैल्यूएबल खनिज और लवण होते हैं उसको हमारी बॉडी में सर्कुलेट करने का काम करता है। तो ये जो है पालक जो है किसका एनरिच सोर्स होता है, आपको अच्छे से पता चल गया कि पालक जो होता है सबसे ज़्यादा पालक में क्या होता है, आयरन होता है, जिसको हम क्या कहेंगे, आयरन को हम लो कहेंगे या हिंदी भाषा में लो कहेंगे और अंग्रेजी भाषा में इसको आयरन कहते हैं। आगे जो अगर हम बातचीत करें तो नींबू, देखिए नींबू जो है, नींबू जो होता है विटामिन सी का क्या होता है, सी का सोर्स होता है। नींबू में क्या होता है, विटामिन सी होता है। विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं और विटामिन सी की कमी से जो रोग होता है उसे स्कर्वी कहते हैं। और स्कर्वी जो है ये माउथ जो होता है उसमें जो हमारे टीथ होते हैं उसको ये प्रभावित करता है, मसूड़ों को प्रभावित करता है, जो हमारे गम्स होते हैं उसको प्रभावित करता है। और इसका विटा, विटामिन सी का जो साइंटिफिक नेम है एस्कॉर्बिक एसिड है। तो यहाँ से आपके लिए ये क्या है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको क्या करनी है, याद रखनी है आपके पेपर के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो विटामिन बी और सी है, विटामिन बी और सी है, ये जल में घुलनशील होते हैं। किसमें, जल में घुलनशील होते हैं, ये जल में घुलनशील है, वाटर सॉल्यूबल विटामिन है, घुलनशील। तो घुलनशील जो है किसमें घुलनशील है, ये जो हमारा जल होता है, वाटर होता है, उसमें ये घुलनशील है। और अगर इसको गर्म किया जाए तो ये क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे गोभी और शिमला मिर्च, तो गोभी और शिमला मिर्च क्या होते हैं, विटामिन के सोर्स होते हैं। अगर हम बातचीत करें शिमला मिर्च में क्या होता है, विटामिन सी होता है। ध्यान से देखना, विटामिन सी शिमला मिर्च में होता है, तो मिर्च में विटामिन सी है और विटामिन क्या होते हैं? विटामिन को माइक्रो न्यूट्रिशन कहते हैं। क्या कहते हैं? माइक्रो न्यूट्रिशन कहते हैं, सूक्ष्म भोजन कहते हैं। और ये सूक्ष्म भोजन जो होते हैं इसे रोगों से बचाने वाले भोजन कहते हैं। ये रोगों से बचाते हैं यार दोस्त मेरे, ये मित्र मेरे, मेरे परम मित्र, ये रोगों से बचाते हैं। ये जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इन्हें क्या कहते हैं? डिजीज फ्री फूड कहते हैं। ये इन्हीं को माइक्रो न्यूट्रिशन कहते हैं। किसको? जो हमारे विटामिन होते हैं, क्योंकि हमें कम मात्रा में लेने पड़ते हैं। तो ये चीज़ें आपके लिए क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो आपको याद रखनी है। कोई भी पेपर देंगे वन डे का तो उसमें ये सारी चीज़ें पूछी जा सकती है। उसके बाद अगर हम गो, गोभी की बात करें, करें तो गोभी भी विटामिन का सोर्स है। अगर हम बातचीत करें तो गोभी जो है, पत्ते वाली गोभी जो होती है, विटामिन ए का सोर्स है। इसके अलावा जो दूसरी आपकी फूल गोभी होगी उसमें भी आपको विटामिन ए भी देखने को मिलता है और कुछ मात्रा में आपको विटामिन बी की मात्रा भी उसमें देखने को मिलती है। तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो आपके सामने हमारा जो शाक वाटिका है उसमें जो कंपोनेंट, जो मतलब फूड है वो कौन सा है? मूली और गाजर। देखो मूली गाजर जो आता है उसे इसको हम सैलेड में रखते हैं। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ गाजर शरीर को आंतरिक रूप से शुद्ध करती है। बिल्कुल आंतरिक रूप से शुद्ध करने का मतलब है, ध्यान, मेरी बात ध्यान से सुनना, कैसे आंतरिक तौर पर कैसे शुद्ध मतलब आपके शरीर को ठीक करेगी, तो इसका मतलब है पाचन में हेल्प करती है। नंबर वन पाचन, पाचन में सहायक है। किसमें? पाचन में सहायक है गाजर। उसके बाद इसमें विटामिन ए काफ़ी होता है और विटामिन ए की कमी से रतौंधी हो जाता है और रतौंधी जो है जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, आंख को प्रभावित करता है। तो ये जो मूली और गाजर है, अगर हम बातचीत करें तो मूली गाजर जो है हमारा, हमारे शरीर को क्या करती है, पाचन में ये हेल्प करती है। और इसके अलावा अगर हम गाजर की बातचीत करें तो ये विटामिन ए का क्या है, अच्छा सोर्स है। ए का क्या है, अच्छा सोर्स है। तो ये चीज़ भी आपके पल्ले पड़ गई होगी। हरी पत्तेदार सब्जियां जो होती है, अगर हम इसको खाते हैं तो इससे हमें क्या मिलता है, फाइबर मिलता है। और फाइबर से क्या होता है, ये फाइबर भी हमें डाइजेशन में हेल्प करता है। इसके अलावा हरी पत्तेदार सब्जियां जो होती है ये विटामिन भी, विटामिन की भी क्या है, एनरिच सोर्स है। विटामिन की भी एनरिच सोर्स है। अलग अलग टाइप के विटामिन आपको इन हरी सब्जियों से देखने को मिलते हैं। उसके बाद अगर हम बातचीत करेंगे तो राजमा, देखिए राजमा यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। राजमा और जो हरी मिर्च है, मैंने आपको पीछे भी बताया, जो राजमा और हरी मिर्च है वो किसका सोर्स होता है, तो विटामिन जो है उसका भी सोर्स होगा कौन, हरी मिर्च जो है। हरी मिर्च जो है विटामिन सी का सोर्स देखने को मिलता है। इसके अलावा राजमा जो होता है, राजमा की बातचीत करें तो ये प्रोटीन का सोर्स होगा और प्रोटीन जो है हमारा बॉडी बिल्डर फूड कहलाता है। तो आपको ये चीज़ अच्छे से याद रखनी है, जो राजमा है और राजमा के साथ साथ ही अगर हम बातचीत करें हरी मिर्च है तो हरी मिर्च और राजमा कहाँ पर हेल्प करेंगे, तो ये राजमा जो है प्रोटीन का सोर्स है और हरी मिर्च विटामिन का सोर्स है। इसके अलावा मिर्च में विटामिन सी होता है और फलियों से आयरन होता है। देखिए ध्यान से सुनना, काफ़ी इंपॉर्टेंट सी बातचीत कही है। इंपॉर्टेंट बात क्यों कही है? क्योंकि जो राजमा होते हैं, राजमा, मेरी बात ध्यान से सुनना, राजमा जब पक जाते हैं तो उसकी जो दाल होगी वहाँ से तो आपको प्रोटीन मिलेगा, वहाँ से क्या मिलेगा? प्रोटीन मिलेगा। पर अगर हम बातचीत करें जो राजमा की फलियाँ होती है, आपने देखी होगी इसकी फलियाँ बीन की तरह होती है, तो ये जो सोर्स है ये आयरन का सोर्स है, ये आपको यहाँ से सीखना है। ध्यान से सुनना, अगर आप राजमा खा रहे हैं तो आपको प्रो, प्रोटीन मिल रहा है, जो उसकी मतलब अंदर वाली जो अंदर का बीज होता है जो दाल की तरह यूज़ होता है। पर अगर फलियां जैसे बीन की फलियां खाते हैं उसकी तरह आप राजमा की जो फलियां हैं उसको खा रहे हैं तो they are enrich resource of source of iron. तो ये चीज़ें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। I think आप अच्छे से समझ गए होंगे, इंटेलिजेंट है और काफ़ी अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, और ये चीज़ें जो है आपके लिए क्या काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे चलिए, नेक्स्ट वन जो है, नेक्स्ट जो आपके लिए है, सब्जियों का चयन करते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पर आप जब यहाँ पर बातचीत की है कि अगर आप वाटिका में चले जाते हैं तो आपको क्या-क्या करना है, तो आपको देखना है कि जो हमारे फूड के कंपोनेंट होते हैं वो कहाँ-कहाँ से मिलते हैं, उसका स्पेशली ध्यान रखना है। फूड के कंपोनेंट का मतलब विटामिन, प्रोटीन, ये सारे के सारी जो चीज़ें हैं आपको कहाँ-कहाँ से मिल रही है, उस हिसाब से आपको क्या करना है, अपने भोजन में सब्जियों को यूज़ करना है। पोषण वाटिका बनाते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब पोषण वाटिका बना रहे हैं तो आपको कुछ एक बातों का ध्यान रखना है अगर आप खेती-बाड़ी में इंडल्ज हैं। नंबर वन पे आपको देखना है कि आप ध्यान रखें कि पोषण वाटिका में क्या हो कि मिट्टी में चार से पाँच बार जुताई कर लें, और इसके अलावा जुताई करने के बाद जब आप बीज को बीज रहे हैं तो बीज की जो वैलिडिटी है उसको चेक कर लें। बोलने का मतलब ये प्री एक प्रिकॉशन क्या लें, तो बीज को अच्छे से चेक करना, कंसल्ट कंसल्टेशन करना है जो कृषि विभाग में लगे हुए अधिकारी होते हैं, ताकि जब आप बिजाई कर रहे हैं तो उस बिजाई को करते वक्त आपको दिक्कत ना हो। इसके अलावा मौसम का भी ध्यान रखना है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि उसके लिए क्या-क्या हमने कंपोनेंट यूज करने हैं ताकि जो फसल है वो अच्छे से हो। ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बता के रखी हुई है। अब दूसरी बात क्या है कि यहाँ पर अगर हम बातचीत कर रहे हैं तो बातचीत में ये लिखा है कि जो आपकी पोषण शाक वाटिका होती है इसका क्या फ़ायदा होता है, तो फ़ायदा तो होगा। और दूसरी बात यहाँ पर ये बात बोली हुई है कि अगर हम ये पोषण शाक वाटिका या जो छोटी सी मतलब जो वाटिका है इसको लगाएं और इसके साथ ही हम जैविक खाद का यूज़ करें, तो जैविक खाद का यूज़ करने से क्या फ़ायदा हो जाएगा? फ़ायदा ये हो जाएगा कि जो आपकी ये।
खेती बाड़ी है ये तो अच्छी होगी होगी, इसके अलावा जो पर्यावरण प्रदूषण है उससे भी हम बच सकते हैं, क्योंकि जैविक खाद का निर्माण कैसे होता है, जो किचन के रिमेनिंग होते हैं उसको यूज़ करके ऐसा होता है। तो ये सारा का सारा आर्टिकल आई थिंक आप अच्छे से समझ गए होंगे। अच्छे से समझे हैं तो आगे चलते हैं। थोड़ा सा शायद लंबा लगे आपको, पर अगर आपको चीज़ों को समझना है तो थोड़ा सा डिटेल तो करना पड़ेगा, तभी जाकर आप क्या कर पाएंगे, इसकी इंटरलिंकिंग कर, कर पाएंगे। अब कहीं भी अगर ये टॉपिक आता है तो आप अच्छे से क्या कर पाएंगे, लिख पाएंगे। उसके बाद अगर हम बातचीत करें तो इस, इसको ध्यान से देखना, ये जो है आपका हिमा हिमालय के समृद्ध संसाधनों का होगा भरपूर उपयोग। देखो हिमालय में कई रिसोर्स है, अगर हम बातचीत करें जड़ी बूटियों की बातचीत करें, खेतीबाड़ी की बातचीत करें, क्योंकि ऐसी कई जड़ी बूटियां हैं जिसकी खेतीबाड़ी की जा सकती है और वर्तमान में रोजगार दिया जा सकता है। तो ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ पर जो स्टडी आई है तो चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर, भारतीय कृषि अनुसंधान जिसको हम आईसीआर के तीन संस्थानों के संस्थानों के साथ समझौत समझौते पर ज्ञापन किया है। देखिए यहाँ पर हमें क्या क्या चीज़ें याद रखनी है जो हमारे पेपर के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। नंबर वन, ये जो चौधरी श्रवण कुमार विश्वविद्यालय कहाँ पर है, तो कहाँ पर है आपको पहले ही पता चल गया, पालमपुर, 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 पालमपुर। अब पालमपुर क्या है, पालमपुर एक तहसील है और वर्तमान में एक नगर निगम भी है, तहसील भी है और नगर निगम भी है। ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखनी है। उसके अलावा ये जो विश्वविद्यालय बना था, जिस वर्ष ये विश्वविद्यालय बना उसकी डेट हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 1978 के आस पड़ोस में बना। फिर जो ये बातचीत कही है इन्होंने, कभी कहीं भी आप कुछ लिख रहे हैं, रोजगार के ऊपर लिख रहे हैं, रोजगार के ऊपर लिख रहे हैं तो आप ऐसा कह सकते हैं कि जो हिमालय के समृद्ध संसाधन है अगर उसका अच्छे से यूज़ किया जाए तो कहीं ना कहीं हम जो रो, रोजगार के साधन जुटा सकते हैं। हाल ही में जो हमारा कृषि विश्वविद्यालय है पालमपुर, उसने भी क्या किया, इस मतलब मुद्दे को लेकर एक क्या किया है, ज्ञापन पे साइन किए हैं, ये यहाँ पर बातचीत कही है। और इसके अलावा जो ये सी एस I R है, ये जो आपस में बातचीत करेगा किसके साथ, जो ये तीन संस्थान है उनके साथ बातचीत करेगा। हमारे लिए संस्थानों की जो बातचीत है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि क्या बातचीत की जाएगी, पर हाँ ये ज़रूर लिखना कि कहीं आप कुछ चीज़ लिख रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इसको कोट कर सकते हैं। और कोट करने से क्या होगा कि आप कोई बेरोजगारी के ऊपर बातचीत कर, कर रहे हैं या किसी अन्य चीज़ के ऊपर बातचीत कर रहे हैं जो रोजगार से जुड़ा हो, तो इस चीज़ को आप लिख सकते हैं। इसके अलावा देखिए ये जो बातचीत करने वाले हैं तो उन्होंने कहा, जो आईसीआर है, उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय क्या करेगा, जब ये विज्ञापन करेगा, सॉरी जो ज्ञापन करेगा, इनसे समझौता करेगा, तो उसको क्या फ़ायदा होगा। तो फ़ायदा क्या होगा कि जो अन्य संस्थान में यूज़ की गई टेक्नोलॉजी है उसको हम यूज़ कर पाएंगे और उसके बेस पर हम जो हिमालय के संसाधन है उसको यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा कुछ एक आपको ध्यान से देखने वाली चीज़ें हैं जो याद रखने वाली है, स्टैटिक नॉलेज है। राष्ट्रीय कृषि कीट संस्थान ब्यूरो, N B F I R, ये कहाँ पर है? बेंगलुरु में। डिटो ऐसे याद रखना। भारतीय गन्ना अनुसंधान लखनऊ में है। भारतीय बीज विज्ञान संस्थान महू में है, के साथ ये समझौता करने वाले हैं। तो इन तीन संस्थानों के साथ समझौता होगा और वहाँ पर उनसे भी हेल्प ली जाएगी कि जो हिमालय के अंदर जो संसाधन है उसको कैसे हम यूज़ करें। इसके अलावा अगर हम बातचीत करें तो ये जो भारतीय गन्ना अनुसंधान है इसके साथ चुकंदर के क्षेत्र में भी बातचीत की जाएगी और चुकंदर क्षेत्र में अनुसंधान और बीज उत्पादन के, के लिए समझौता हुआ है। और ये समझौता जो होगा, अब अगर हम बातचीत करेंगे तो इसको इम्प्लीमेंट भी किया जाएगा। ये समझौता जो है इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा और इम्प्लीमेंट करने से हमारे हिमाचल को काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। तो ये तीनों संस्थान याद रखने, किसको लेकर समझौता हुआ, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट था और संस्थान की डेट याद रखनी है। और हमारे देश के, हमारे प्रदेश के अंदर अभी वर्तमान में पाँच नगर निगम है, उनमें से पालमपुर भी एक है। आगे ये आर्टिकल हम नहीं करेंगे, पर हाँ, सेब में रोएदार तेल, तेले की रोकथाम, ये एक प्रकार का रोग होता है, इसको रोकने का प्रयास किया गया है, इसको हम नहीं पढ़ेंगे। पर हाँ, एक चीज़ जरूर याद रखनी है कि सबसे ज़्यादा सेब जो उत्पादित होता है कहाँ पर होता है, तो आप मुझे बताएंगे सबसे ज़्यादा जो सेब होता है कहाँ पर उत्पादित होता है, कहाँ पर सबसे ज़्यादा सेब उत्पादित होता है, क्योंकि कई बार मैं आपको पेड क्लासेस में भी बता चुका हूँ और जो ऑफलाइन क्लासेस ली है वहाँ पर भी मैंने ये आपसे बातचीत कही है। तो जल्दी से आप लोग क्या करेंगे, ये बताएंगे। आगे चलिए, नेक्स्ट जो आर्टिकल है उसकी तरफ चलते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये वाला जो आर्टिकल है मुझे काफ़ी अच्छा लगा और जब मैंने इसको रीड किया कई चीज़ें मुझे नहीं पता चली और कई कुछ एक चीज़ें मुझे पहले से पता थी। चामुंडा नंदिकेश्वर धाम, देखिए ये कहाँ पर स्थित है, पहले तो आपको यही चीज़ जानने की कोशिश करनी है कि मंडी राष्ट्रीय उच्च मार्ग जो है मला नमक स्थान से चार किलोमीटर दूरी बर्फ बर्फीली धौलाधर पर्वत के आंचल में स्थित है। नंबर वन, अगर आप बातचीत करूँ धौलाधर है, उसके नीचे क्या है आपको मला देखने को मिलेगा और वहाँ पर ये देखने को मिलता है। अगर मैं आपके सामने ये पिक्चर दिखाऊं तो आप अच्छे से समझ जाएंगे कि आप कई बार यहाँ पर विजिट किए होंगे। अब एग्ज़ाम से, एग्ज़ाम के रिलेटेड हमारे लिए क्या क्या है तो ध्यान से देखना। पहला तो ये देखना कि कांगड़ा में स्थित है ये, ये जो मंदिर है कहाँ पर है, कांगड़ा में है। और कांगड़ा में भी कहाँ मला पर, मला की बातचीत की है। और नवरात्रों में यहाँ तिल धरने का स्थान भी नहीं होता, इसका मतलब भीड़ काफ़ी होती है। और ये जो बाण गंगा खड्ड है उसके आस पड़ोस में देखने को मिल, मिल, मिलता है ये मंदिर। तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया कि बाण गंगा के तट पर ये मंदिर देखने को मिलता है। आस पड़ोस में आपको ग्रीनरी देखने को मिलती है, ये भी आपके लिए क्या है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा अगर हम बातचीत करेंगे तो यहाँ पर लोग क्यों आते हैं, क्योंकि उनके जो दुख होते हैं वो जो माँ चामुंडा है वो कहीं ना कहीं दूर करती है, ऐसी मान्यता है। और श्री चामुंडा धाम अन्य मंदिरों से इस कारण भिन्न है। क्यों भिन्न भिन्न है? क्योंकि ये स्थान कोलाहल से अछूता है। कोलाहल का मतलब शोर शराबा ज़्यादा नहीं होता है और सारे देश की बातचीत की है और विदेश की बातचीत की है, सारे के सारे लोग यहाँ पर आते हैं। दूसरी बात क्या है, मंदिर के प्रवेश द्वार करते समय पहले भगवती माँ का मंदिर है। देखो, भगवती माँ का मंदिर पहले पहले ही है, ये आप अगर गए हैं तो आपने अच्छे से देखा होगा। इसके अलावा अगर हम बातचीत करें तो बातचीत में ये लिखा हुआ है कि यहाँ पर क्या है, आंतरिक कक्ष में अष्टमुखी रुद्र चामुंडा माँ की मूर्ति है। अगर विजिट किया तो आपने पक्का देखा होगा। अगर शिला पर देखें तो माँ चामुंडा के चरण व शिवलिंग के चिन्ह है, आदिकाल से अंकित है। माँ चामुंडा की मूर्ति के बारे में किंवदंती है। कई किंवदंती का मतलब होता है लोगों के मुंह से कही हुई बात है कि सैकड़ों वर्ष पूर्ण माँ जो थी, एक मिनट रुकना, अगर हम बातचीत करें तो सैकड़ों वर्ष किंवदंती है ये, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये वहाँ के लोगों की किंवदंती का मतलब लोगों के मुंह से सुनी हुई बातचीत। तो किंवदंती है कि जो माँ माँ है वो किसी भक्त के स्वप्न में आती है और स्वप्न में दर्शन देकर कहती है कि उनकी प्राकृतिक जो प्राकृतिक शिला प्रतिमा बाण खड़ में पड़ी है। प्रतिमा का मतलब था मूर्ति, बाण खड़ में पड़ी है, उसे लाकर यहाँ पर प्रतिस्थापित कर दो। और वो भक्त क्या करता है, माँ की आज्ञा का पालन करके बाण गंगा से उस मूर्ति को लाकर निकाल कर उसे प्रतिस्थापित कर देता है। उसके बाद माँ चामुंडा की क्या होती है, यहाँ पर प्रतिस्थापना हो जाती है। माँ चामुंडा ने दो महाबली दैत्य चंड मुंड का वध किया था, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चंड मुंड का वध कर दिया था, इसी कारण उसे चामुंडा के नाम से जाना जाता है। तो चामुंडा माँ का नाम चामुंडा क्यों है, तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और बाणगंगा कहाँ पर है, बाणगंगा के आस पड़ोस में है, तो आपको इस, इस, इसको भी अच्छे से याद रखना है। दुर्गा सप्तशती के न, न, नवारण मंत्र में चामुंडा शब्द विशेष रूप से आया है। ये भग, भगवती नाम से भी इनको पुकारा जाता है, ये भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, ये काफी इंपॉर्टेंट है, कौशिकी महाकाली का रुद्र चामुंडा स्वरूप है, ये नाम है, अन्य नाम है, याद अगर याद रखना चाहे तो चामुंडा को ये भी कहा जाता है। अगर हम बातचीत करें तो हमें हमारे पास कुछ स्रोत है। इतिहास पुराणों ग्रंथों में आपने जलंधर के बारे में पढ़ा है, जलंधर पीठ परिक्रमा, जलंधर पीठ प्रदर्शिका, शक्ति साधना पीठ, नगरकोट के ऐतिहासिक कटोच वंश शासकों तथा बाणगंगा महिमा से संबंधित है। देखिए मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ पर एक बात बताने की कोशिश की है कि जो जलंधर है ना, जलंधर, जलंधर के बारे में आपने क्या किया है कि पुराणों में पढ़ा हुआ है, पुराणों के साथ साथ ही आपने अन्य कई हिस्टोरिकल जो रिसोर्स है उसमें पढ़ा हुआ है और उसमें भी इनका जिक्र किया हुआ है, माँ चामुंडा का जिक्र उसमें भी किया है। ये बातचीत कह रहे हैं कि जो कटोच वंश के राजा थे कहीं ना कहीं माँ की तपस्या करते थे। श्री चामुंडा मंदिर से अगर हम बातचीत करेंगे तो नीचे उतरकर आपने अगर विजिट किया है यहाँ पर तो यहाँ पर एक गुफा है और गुफा के अंदर अगर बातचीत की जाए तो वहाँ पर शिव लिंग देखने को मिलता है और ये शिव का मंदिर है और ये भी सदियों से पुराना है। ये भी क्या है, सदियों से पुराना है। और इसके बारे में अगर आप जानना चाहें तो आप वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। और इससे ये ही पता चलता है कि कहीं ना कहीं प्राचीन काल से ये जो भूमि थी कहीं ना कहीं तपोभूमि थी। ये क्या थी? तपोभूमि थी। ये तपोभूमि थी, प्राचीन काल से ही तपोभूमि रही है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये आने वाले टाइम में कभी ना कभी किसी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो भूमि है, ये जो भूमि है 22 गांवों की शमशान भूमि है। महाकाली चामुंडा के रूप में तंत्र मंत्र व सिद्धि का क्षेत्र है। यहाँ पर तंत्र मंत्रिक या तांत्रिक विद्या सीखने का भी एक क्षेत्र है ये। यहाँ पर हर रोज शव का अंतिम संस्कार होता है और जिस दिन कोई शव नहीं आता है तो क्या किया जाता है, जब शव नहीं आया तो ये किसी स्थान पर मतलब शव ना हो तो कुछ घास फूस वगैरह उठाकर यहाँ पर क्या किया जाता है, जलाया जाता है। ऐसा किया जाता है। विशेष रूप से घास स्थानीय भाषा में जलाई जाती है, विशेष घास होती है जिसे यहाँ पर जलाया जाएगा जिस दिन कोई शव नहीं आता है। तो माँ चामुंडा का जो पुराना स्थान था जिसे क्या कहते हैं, हिमानी चामुंडा कहते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनना, काफ़ी इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ जो शायद आपने नहीं सुनी होगी, अगर सुनी होगी तो काफ़ी अच्छी बात है। तो लगभग ये 10 किलोमीटर की दूरी पर है, सॉरी क्या बोलते हैं, 10 किलोमीटर दूर लगभग दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर देखने को मिलता है। इस पर्वत श्रृंखला को पढ़ो, किन किन बच्चों ने इस पर्वत श्रृंखला के बारे में पढ़ा था। चंद्रधार पर्वत श्रृंखला के बीच में स्थित है। घटना 470 के जो जो चार सौ सत्तरवें राजा हुए हैं कांगड़ा की हिस्ट्री में, जिनका नाम था चंद्रभान, और उन्हीं के नाम पर एक चंद्रभान टीला हुआ करता था और उस टीले के आस पड़ोस में इस मंदिर को क्या किया गया था, 1620 से लेकर 1630 के आस पड़ोस में बनाया गया था। तो ये वही काल है जब हमारे कांगड़ा के ऊपर जहांगीर आक्रमण करते हैं। तो आज भी इस किले के अवशेष मिलने को मतलब देखने को मिलेंगे, पर ये किला पूरा का पूरा नहीं देखने को मिलेगा। अब मुझे बताइए, क्या यहाँ तक आपको सभी को क्लियर हुआ कि चंद्रभान जो क्या बोलते हैं पहाड़ी कहाँ पर है, चंद्रभान किला भी अभी हम पढ़ने वाले हैं। तो 1620 के आस-पड़ोस की बातचीत है। कांगड़ा किले के ऊपर जो हमारे जहांगीर जी है आक्रमण करते हैं और जहांगीर जो मुगल सेना को लेकर आगे बढ़ते हैं, तो राजा चंद्रभान ने मुगल सेना से गुरिल्ला युद्ध किया है। गुरिल्ला युद्ध छुपकर युद्ध करते थे, उन्होंने नाक में दम करके रखा था जो हमारे जहांगीर जी हैं। तो हुआ क्या कि जहांगीर काफ़ी दिक्कत में होते हैं और दिक्कत में होने के बाद बाद क्या करते हैं, अपने सलाहकार से पूछते हैं कि इस गुरिल्ला युद्ध से कैसे निपटा जाए। तो इस राजा की वीरता की तुलना महाराणा प्रताप और शिवाजी से की जाती है। अब जो ये एक्चुअल में गुरिल्ला पद्धति है ना, गुरिल्ला पद्धति ये जो थी, जो मराठा लोग थे उनके बीच में थी। तो वैसा ही ये क्या करते थे, दिन में तो छुप जाते थे, रात के अंधेरे में जो उस वक्त मुगल थे उनके ऊपर टूट पड़ते थे। तो ये चीज़ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम चंद्रभान और साथ में जहांगीर की बातचीत करें, हम चंद्र धार या चंद्रभान टीले की बातचीत करें या किले की बातचीत करें तो वो कहाँ पर देखने को मिलेगा? वो हिमालय के आस पड़ोस में ही कहीं देखने को मिलता है और यहीं पर क्या है, खंडर देखने को मिलते हैं। उसके अलावा हमलों से कांगड़े किले में जमा मुगल सेना तंग हो जाती है और सेना क्या करती है, स्थिति का समाचार बादशाह जहांगीर तक, मतलब जहांगीर को पता चलता है कि चंद्रभान की वीरता अगर आज भी देखें तो कांगड़ा की हिस्ट्री में गाई जाती है और उसे गा गा कर लोग क्या करते हैं, सुनाते हैं। तो जब चंद्रभान की वीरता के बारे में हमारे बादशाह जहांगीर जी सुनते हैं तो उनकी बहादुरी से खुश होते हैं और जवाब में रण कुमारी को कांगड़ा के बावन गाँव देते हैं। आप क्वेश्चन देखिए, एग्जामिनर की कितनी बड़ी मतलब एक प्रकार की पॉलिसी होगी। यहाँ से क्वेश्चन ये पूछ लिया जाएगा कि किस राजा ने, किस मुगल राजा ने कांगड़ा के किस राजा को बावन गाँव दिए, तो चंद्रभान को दिए। किसको दिए? चंद्रभान को दिए, ताकि वो ये गुरिल्ला युद्ध को छोड़ दें और कहीं ना कहीं जो कांगड़ा के ऊपर जहांगीर आक्रमण कर पाए। तो राजा चंद्रभान माँ चामुंडा का अनन्य भगत था। काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ध्यान से सुनना। और ये राजा जी जो है, राजा जी के ऊपर माँ की कृपा थी और कृपा के साथ साथ ही ये जो चामुंडा माँ है, जो वर्तमान में अधिस्थान का मतलब हिमानी की बातचीत की जा रही है, वहां पर ये क्या करते थे, उनका पूजन करते थे। अगर हम बातचीत करें तो बड़ोई स्थित चामुंडा नांदिकेश्वर धाम में चामुंडा के दर्शन आसानी से किए जा सकते हैं कि वर्तमान में जो लोग जाते हैं तो यहाँ पर भी मंदिर है और यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, माँ के दर्शन कर सकते हैं। पर आदि हम जो चामुंडा हिमानी है वहाँ पहुँचना थोड़ा सा कठिन है। वहाँ पर जाने के लिए आपको विजिट करना पड़ेगा, चलना पड़ता है। वहाँ से जाने के लिए बड़ोई से लगभग कुछ दूर जंद्रांगल नामक स्थान से आपको चढ़ाई चढ़नी पड़ती है। तो ये रास्ते की बातचीत की है और हमारे लिए यहाँ से क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। चंद्रभान किला कहाँ पर है, चंद्रभान जो है वहाँ पर किस देवी का मंदिर है, या हिमानी जो मंदिर है किन पहाड़ियों के अंदर या किन धार के अंदर पड़ने वाला मंदिर है, तो चंद्रभान पहाड़िया या चंद्रभान धार मतलब धार, और यहीं पर चंद्र जो भान पहाड़ियाँ थी, धार थी, वहीं पर चंद्रभान टीला या चंद्रभान किला भी हुआ करता था। ये भी आपको अच्छे से याद रखना है और अच्छे से ये भी याद रखना है कि बाण गंगा के तट के आस पड़ोस में माँ चामुंडा का मंदिर है। तो मुझे बताइए, क्या आप सभी को इनके बारे में सारी की सारी बातें क्लियर हुई कि नहीं हुई? जल्दी से शाबाश, क्या क्लियर है? चलिए क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। आगे चलिए, नेक्स्ट जो आर्टिकल है, समृद्ध परंपरा की धोतक बूढ़ी दिवाली। देखिए यहाँ पर कई चीजें सीखने के लिए हैं, हम पढ़ने वाले हैं बूढ़ी दिवाली, और ये परंपरा का या ट्रेडिशन का क्या है, एक एनरिच सोर्स है जो हमारे हिमाचल के कल्चर के बारे में बताते हैं। अगर कहीं भी लिखने के लिए आए कि हिमाचल प्रदेश के मेलों के ऊपर नोट लिखो, हिमाचल प्रदेश का कल्चर आता है मेलों के ऊपर, मेलों के ऊपर नोट लिखो, या हिमाचल प्रदेश की संस्कृति अन्य राज्यों से विशेष है कैसे, तो आप इस बूढ़ी दिवाली को वहाँ पर इंडिकेट कर सकते हैं। या मेलों के बारे में कुछ भी बातचीत आएगी तो ये सारी की सारी चीज़ें आप वहाँ पर राइट डाउन कर सकते हैं। और देखिए जो वन डे का एग्ज़ाम है, कोई प्री एग्ज़ाम है, वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहले तो बूढ़ी दिवाली कहाँ पर मनाई जाती है, तो अगर हम बातचीत करें तो बूढ़ी दिवाली दो जगह पर देखने को मिलेगी। एक तो अगर हम बातचीत करें तो कुल्लू और दूसरी बातचीत करें तो सिरमौर। पहले तो ये प्री का क्वेश्चन निकाल लीजिए यहाँ से, फिर आगे आर्टिकल में क्या-क्या दिया हो उसको पढ़ते हैं। बूढ़ी दिवाली कुल्लू और सिरमौर में देखने को मिलती है। तो ये जब आपके सामने ये दोनों बातें क्लियर हो जाती है तो उसके बाद हमारे पास क्या बचता है, हमारे पास ये बचता है, आपको ये तो पता है हिमाचल प्रदेश की संस्कृति अलग सी है और यहाँ पर लोग काफ़ी खुश रहते हैं, ये बातचीत की है। कुछ एक हमें वोकैब भी चुरानी होती है, वोकैब भी चुरानी होती है ताकि हर्षोल्लास लिखा है, उल्लास लिखा है तो हिमाचल प्रदेश पवित्र होने के साथ साथ ही उल्लास और हर्षोल्लास का भी क्या है, निवास स्थान है। ये देवभूमि है, आपको अच्छे से पता पता है। अगर आपने दिवाली देखी है तो दिवाली तो अलग बात है, दिवाली जो है अलग है, पर जो सिरमौर का गिरिपार एरिया है, गिरिपार जो है अगर हम बात बातचीत करें तो गिरिपार जो है गिरी नदी के पार वाला एरिया है, और कुल्लू की जो निरमंड वाली दिवाली है वो कहीं ना कहीं अलग सी है, जिसे बूढ़ी दिवाली के नाम से जाना जाता है। इसके पीछे कई तर्क दिए जाते हैं। देखिए मैं तर्क नहीं दे रहा हूँ, जो हिस्टोरियन है, इसके अलावा जो वहाँ की किंवदंतियाँ हैं, लोगों के मुंह से सुनी हुई परंपराएं हैं, वो कहती है कि कुछ कहानियाँ कहती हैं और बुद्धिजीवी कहते हैं। यहाँ पर लिखा है कुछ कहानियाँ और कुछ बुद्धिजीवी लोग कहते हैं कि पुराने समय में कठिन भौगोलिक क्षेत्र था, क्योंकि यहाँ पर आना जाना काफ़ी मुश्किल था, ट्रांसपोर्टेशन की अच्छी से फैसिलिटी नहीं थी, तो रहने के कारण, मतलब रहने के कारण ऐसा हुआ होगा कि ये बूढ़ी दिवाली का त्यौहार होगा। परंतु वैज्ञानिक तथ्य इसको नकारते हैं कि ये स्थानीय जो लोग थे, मतलब वैज्ञानिक बोलते हैं कि ये भौगोलिक कारण नहीं था, भौगोलिक कारण नहीं था तो क्या था, तो वो बोलते हैं कि जो एक्चुअल में यहाँ पर लोग होते थे वो कृषि में लगे रहते थे। क्या लगे रहते थे? कृषि में लगे। यहाँ पर लिखी एक बात लिखी हुई देखिए कि यहाँ के जो वैज्ञानिक थे वो कृषि कार्य करते थे, और जब कृषि कार्य करते थे तो सर्दियों के लिए चारा एकत्र करने जैसे कार्य दीपावली तक समाप्त नहीं हो पाते थे, क्योंकि पशु रखते थे, एक्चुअल में पशुओं के ऊपर इनकी जीविका निर्भर करती थी, तो ये दिवाली तक के दिवाली तक ये कार्य आपने कर ही नहीं पाते थे। तो फिर क्या होता था कि इनके पास मिलने का या खुशी मनाने का कोई अवसर ही नहीं होता था। तो ये दिवाली के बाद क्या करते थे, जब इनका कार्य समाप्त हो जाता तो खुशी मनाते थे कि अब हमारा जो कार्य है वो समाप्त हो गया है, अब ठंड का सीजन आ गया है और उस ठंड के सीजन में हम आराम से क्या करेंगे, बैठेंगे। सिर्फ उनको पशुओं को क्या करना पड़ता था, चारा ही डालना पड़ता था और जो अनाज की सारी की सारी कलेक्शन हो गई होती थी उसको खाना होता था।
तो इसी वजह से उन्होंने क्या किया, इस त्यौहार को मनाया। तो त्यौहार को अच्छे से नहीं मना पाते थे, इस कारण एक महीने बाद, और अब ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है। दिवाली के एक महीने बाद, एक महीने पहले या इससे मतलब दो महीने पहले, तीन महीने तो एक महीने बाद मनाई जाती है। इसका कारण क्या है? क्योंकि एक्चुअल में दिवाली के दिन तक वो फ्री नहीं होते थे। तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और संपूर्ण जो हमारा गिरिपार क्षेत्र है, उसमें बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है तथा शेष दिवाली से थोड़ी सी अलग होती है, क्योंकि अगर परम पारंपरिक तौर पर चार से सात दिन तक चलती है। कितने दिन तक चलती है? मतलब चार से सात दिन तक चलती है। जैसे कि एक दिवसीय दिवाली नहीं होती है ये। कैसी दिवाली होगी? चार से सात दिन तक चलेगी। तो देखिए, ये सामान्य दिवाली जो होती है, उससे बिल्कुल अलग होगी। ये क्या होगी? सामान्य दिवाली से बिल्कुल अलग होती है। अगर हम बातचीत करें तो ये किस, किन रीजनों में मनाई जाती है और इसके पीछे क्या रीजन है? अब एक तो ये मान्यता है। दूसरी मान्यता यहाँ पर ये दे के रखी है कि जब हमारे राम जी जो थे वनवास से वापस आए तो जो ये कुल्लू और सिरमौर वाले लोग थे, उनको उनके आने के जो आने का जो समाचार मिला वो बाद में मिला तो उन्होंने इस दिवाली को मनाना शुरू किया। और कहते हैं कि माता सीता के आह, ने आह्वान किया कि जाग जाए, गोमूत्र के चार दिशाओं में छिड़क छिड़क कर, ये ऐसा मानते हैं कि वो जब आए हैं, जब मतलब मशाल जो राम जी और साथ में सीता जी का वनवास की वापसी होती है तो उनको लेट पता चलता है। और यहाँ पर मान्यता है कि माँ सीता ने ये कहा कि आप क्या कीजिए कि मशाल है उसको जला दीजिए। मशाल मीन्स जो लकड़ी होती है उसको जलाना, और इसके अलावा गोमूत्र पूरे प्रांगण में यह छिड़का जाता है, पवित्र किया जाता है कि वो क्या है, आग है, तो एक प्रकार का पवित्रता का ये प्रतीक है। छिड़क कर वहाँ पर दिवाली मनाने का जो परंपरा है वो शुरू होती है। इसके अलावा अलग-अलग पकवान बनते हैं और पकवान अलग-अलग रीजन में अलग-अलग होते हैं और सारे इकट्ठे होकर क्या करते हैं, गायन करते हैं। और ये दिवाली का जो त्यौहार होता है, दिवाली का त्यौहार काफ़ी लंबे समय तक चलता है। गिरिपार रीजन कहाँ पर है, इसको भी अच्छे से याद रखना, सिरमौर में है। कितने दिन तक चलती है, छः, सात, चार से सात दिन तक चलती है। और दीपावली की पूर्व तैयारी एक माह से पूर्व ही शुरू हो जाती है, इसको अच्छे से याद रखना। और इसको स्थानीय भाषा में मुंडा या शंकुलिया आदि के रूप धूप में सुखाकर दिवाली तक तैयार किया जाता है। ये जो स्थानीय लोगों के द्वारा मुड़ा और शंकुलिया, ये आपको पता है खाने का, खाने के क्या है, पकवान है, ये खाया जाता है इसको। इसके अलावा लोग अपने पशुओं को घर में बने पकवान खिलाते हैं, क्योंकि लोग का, लोगों का मानना है कि उनका जीवन चक्र का एक हिस्सा है, तो खिलाते हैं इसमें, क्योंकि उनसे लस्सी बनाई जाती है। इसके बाद जो गांव की बातचीत करें तो गांव में जो लड़कियां अविवाहित लड़कियाँ होती है, एक दूसरे के घर में जाती है और लड़कियाँ मिलकर गाती है और इस गायन को भंवरी गायन कहते हैं। देखिए मेरी बात ध्यान से सुनना, ये जो भंवरी गायन है ये इंपॉर्टेंट है। मतलब शुभकामनाएँ, शुभकामनाओं का ये गीत होता है और ये बूढ़ी दिवाली में गाय गाया जाता है। ये सारे के सारे जो प्रोडक्ट है वो खाए जाते हैं, शंकुली, अखरोट, ये सारे के सारे आपको पकवान देखने को मिलते हैं। इसके बाद तवे की कालिख पोत कर कुछ साधु साधु का रूप भी धारण करते हैं और मीन्स व्यंग्य किए जाते हैं। अलग अलग तरीके से तरीके से क्या किया जाता है, इसको मनाया जाता है। तो हमारे लिए यहाँ से यही चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि किस रीजन में मनाया जाता है, कितने दिन मनाया जाता है, कब शुरू होता है और शुरू होने के साथ साथ ही इसका जो विशेष क्या है या इसको क्यों मनाया जाता है। तो ये चीज़ें हैं जो आपको क्या करनी है, अच्छे से याद रखनी है, जो हमारे लिए क्या है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और कहाँ पर मनाई जाती है, सिरमौर और जो कुल्लू का रीजन है उस रीजन में ये बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है। आगे है भरमौर का प्राचीन गणेश मंदिर, ये भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। अगर हम बातचीत करें तो पहले तो आप इस चीज़ को देखिए कि ये जो पुरातात्विक महत्व की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देते हैं, देता है ये मंदिर। और वहाँ से क्या करते हैं, जो हमारे हिस्टोरियन होते हैं, ये जो राइटर होते हैं, इसके बेस पर कई किताबों का क्या करते हैं, किताबों की मतलब जो रचना करते हैं। तो भरमौर आपको पता है चौरासी भूमियों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर कई मूर्तियाँ हैं और भरमौर के चौरासी मंदिर समूहों में प्रतिष्ठित कांस्य मूर्ति अपने सौंदर्य गुणों के कारण संसार में सराही जाती है। चौरासी मंदिर समूह के प्रवेश द्वार पर ही एक छोटे से देवालय, देवालय का मतलब मंदिर है और किसका मंदिर है, गणपति का मंदिर है। और यहाँ पर गणेश को जो दिखाया गया है, गणेश को किस तरह दिखाया गया है तो आप देख सकते हैं, गणेश को चतुर्भुजी विशाल के कांस्य प्रतिमा के रूप में दिखाया गया। हमारे लिए यहाँ से क्या क्या इंपॉर्टेंट, ध्यान से देखना। अगर आप, आप आ, आ, से पूछा जाए तो गणेश मंदिर कहाँ पर है, भरमौर में। और कहाँ पर है, चौरासी का जो प्रवेश द्वार है वहाँ पर बना हुआ है। एक मूर्ति है और उस मूर्ति, जो मूर्ति है कांस्य की बनी है। मुझे बताइए कांस्य जो है किसकी, मतलब किसकी मिश्र धातु होती है, तो कांस्य की जो है ये आपको मूर्ति देखने को मिलेगी और किसके प्रवेश द्वार पर है, चौरासी मंदिरों का जो प्रवेश द्वार है वहाँ पर ये देखने को मिलती है। और ये जो मूर्ति है चार भुजाओं वाली है, यहाँ पर एक चीज़ देखिए चतुर्भुजी, चतुर्भुजी चार भुजाएं हैं, तो ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कहीं ना कहीं आपको मंदिर इस तरह देखने को मिलेगा। और दृष्टिगोचर का मतलब होता है जो दिखाई देता है, आप अच्छे से इसको याद रख सकते हैं। और यहाँ पर बोला हुआ है कि कांस्य की विशा, विशाल मतलब बड़ी मूर्ति जो है ये अद्वितीय है। प्राचीन भा, में भारत में ही नहीं अपितु जावा, बर्मा, कंबोडिया, श्रीलंका, चीन में भी गणेश की बड़ी मान्यता रही है। ये यहाँ पर कंपैरिजन किया है, हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और इसके अलावा दूसरी जो बातचीत है, ये इनके कुछ एक नाम लिखे हैं, इन नामों को याद रखना क्योंकि कई बार ये पर्यायवाची हिंदी में पूछे जाते हैं। मूर्ति कला की बातचीत करें तो आपको मूर्ति कला के अच्छा मतलब एक सिम्टम है। अगर आपसे कला एंड संस्कृति के बारे में फिर पूछा जाए तो आप यहाँ पर यहाँ का एग्जाम्पल दे सकते हैं, जो आपका गणेश मंदिर भरमौर का है, एक मूर्ति कला का एक अच्छा एग्जाम्पल है। उसके बाद इनके नाम है, जैसे हम लंबोदर बोलते हैं, साथ में इस इनका अन्य नाम शूर्पकर्ण और ब्याहगर चर्म, ये सारे के सारे नाम हैं, इसको अच्छे से याद रखिएगा, ये आपके पेपर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से गणेश के नाम देखिए, ये सारे के सारे नाम पर्यायवाची में हिंदी में आ सकते हैं। गणपति, विनायक, विष्णेश, लंबोदर आदि, ये सारे के सारे इनके नाम हैं और किसी भी पेपर में पूछे जा सकते हैं। और अगर बातचीत करें तो ये आठवीं शताब्दी में बना हुआ है, ये भी आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, आठवीं शताब्दी में इसको बनाया गया है। ये है। और भरमौर जो है आपको पता है, भरमौर की बातचीत करें तो यहाँ पर आपको अन्य मंदिर, चौरासी मंदिर देखने के साथ साथ ही बाबा जो हमारे चरपटनाथ जी है, बाबा नागादेव, या जो हमारी बुधेल नदी है उसी के आस पड़ोस में भरमौर देखने को मिलता है। और यहाँ पर ये जो बातचीत कही हुई है पुरा पुरातात्विक महत्व के साथ साथ ही जो ये मंदिर बना है ये कश्मीरी शैली में बना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी कुछ कोई एक पेपर था, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो उसमें ऐसा क्वेश्चन पूछा था, I think नायब का पेपर ना हो, नायब तहसीलदार का पेपर था, उसमें ये पूछा था कि चंबा के भरमौर के ज़्यादातर मंदिर किस शैली, प्राचीन शैली से प्रभावित हुए, तो कश्मीरी शैली है वो यहाँ पर ऑप्शन में था, उस तरीके से क्वेश्चन बनाया था, तो कश्मीरी शैली का यहाँ पर वर्णन देखने को मिलता है। तो I think आपको अच्छे से पता चल गया होगा। कुछ एक आर्टिकल और है, पर I think video काफ़ी लंबा हो गया है, तो ये जो वीडियो है ये इसको ज़रूर देखिएगा और जो बचे हुए आर्टिकल है उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में समाप्त कर दूंगा। काफ़ी बड़ा लेक्चर हो गया, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन I think मैंने दे दी है, तो इसको ज़रूर एक बार ज़रूर सारी की सारी बातें सुनिएगा। ये सारी की सारी चीज़ें आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो भी बच्चे अगर जुड़ना चाहते हैं, पेड कोर्स जो है उसमें जुड़ना चाहते हैं, तो वो यूट्यूब जो चैनल है Bihari quest, उसमें जाकर वहाँ पर क्या कर सकते हैं, कैसे एनरोल एनरोल होना है उसको क्या कर सकते हैं, मतलब फ़ोन करके पूछ सकते हैं। और ये जो पढ़ाई जा रही चीज़ें हैं ये आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाई जा रही है। और अगर पढ़ाई में से आपको लगभग 65 से 70% नहीं आता है तो आप जो भी पेमेंट कर रहे हैं वो आपकी पेमेंट रिफंडेबल होगी, ये मैं श्योरिटी दिलाता हूँ। अगर आप प्रीवियस टाइम के जितने भी पेपर हैं उसको देखें और साथ में अगर आप मुझसे जुड़े हुए हैं तो वहाँ से पढ़ाई में से लगभग इतना पेपर आया हुआ है और कई बच्चों ने अच्छा पेपर किया है। तो कुछ एक जो है अभी नए नए जुड़े हैं तो उनके लिए थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है कि उनको समझने में एक दो दिन दिक्कत हो सकती है। पर अगर आप विश्वास करते हैं और लगातार ज़्यादा नहीं तो एक वीक भी मेरे साथ बने रहते हैं तो आपको कई चीज़ें ऐसी पता चलेगी जो शायद आपने नहीं पढ़ी है और एक न्यू अप्रोच की कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की कैसे तैयारी करनी है, क्योंकि मेरे पास एक छोटा सा अनुभव है 2016 से लेकर टिल अभी तक का। लगातार मैं प्रयासरत हूँ, अभी भी तैयारी कर रहा हूँ, पेपर दे रहा हूँ खुद भी, कई पेपर निकले हैं, फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाई, उसके कई कारण हो सकते हैं। तो ये जो था आज का लेक्चर था, जो भी बच्चे जुड़े थे उनका धन्यवाद और साथ में ये लेक्चर बिल्कुल छः बजे ही रहेगा। आप अच्छे से इसको एंजॉय कीजिए। शायद एक दिन छोड़कर ये दूसरे दिन लेक्चर क्या करेंगे, क्योंकि एक दिन हम करंट का रख लिया करेंगे और दूसरे दिन ये हिमाचल का कर लिया करेंगे कि सेवन डेज़ में ये न्यूज़पेपर आता है और इसको छोड़ने वाला नहीं होता। इसमें आर्टिकल काफ़ी अच्छे होते हैं, कुछ एक आर्टिकल कई बार तो काफ़ी अच्छे आर्टिकल दे देते हैं। इसके अलावा जो आपका नेशनल और इंडिया का जीके रहता है उसको भी हम तीन दिन और तीन दिन इसको कर लेंगे, जिससे हमारा क्या चलता रहे, दोनों चलते रहे। तो धन्यवाद, जय हिंद।